हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं अशोक और आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel A K official stenography series में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए dictation 80 शब्द प्रति मिनट लेके आया हूं। दोस्तों, dictation के साथ साथ आपको विराम चिन्ह, कोमा और शब्द शुद्धि के बारे में भी बताया जाएगा। दोस्तों, यह dictation Rajasthan high court, विधानसभा, SSC, SSB, BSF, NTPC, CRPF, CISF, ITBP, railway और भी ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिनमें यह डिक्टेट की जाती है। दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आगे नई नई dictation मिल सकें। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो dictation स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। अध्यक्ष महोदय कोमा आज जो किसान है कोमा गन्ना पैदा करता है वह परेशान है कि क्या होगा विराम। हमारा यह व्यापार रहेगा या नहीं रहेगा विराम। उसका यह व्यापार चलेगा या नहीं चलेगा विराम। एक तरफ तो यह कहा जाता है कि किसानों को गन्ने की ज़्यादा कीमत मिले विराम। हम किसानों की सहायता करना चाहते हैं और किसानों से हम यह आशा करते हैं कि वे अधिक पैदा करें विराम। लेकिन दूसरी तरफ से किसानों को जो मिलने वाली चीज़ें हैं उन पर नए कर लगाए जाते हैं विराम। केवल केंद्र सरकार ही नहीं बल्कि राज्य सरकार भी कर लगाती रहती है विराम। अधिक उपज के लिए किसानों को कुछ चीज़ों की आवश्यकता है जिनकी पूर्ति करना बहुत आवश्यक है विराम। उनको ऐसे साधन चाहिए जिनको भी खेती में उपयोग कर सकें विराम। हमारे प्रदेश में बड़े बड़े बांध बने हैं और उनसे बिजली पैदा होती है विराम। लेकिन बिजली घर का कहीं पता नहीं है विराम। बिजली घर यदि बना भी हुआ है तो भी उनको बिजली नहीं मिलती है विराम।
नलकूप पड़े हैं कॉमा लेकिन चालू नहीं किए जा रहे हैं विराम। जहाँ पर बिजली पहुँची भी है वहाँ के जो किसान हैं वे भी दर दर की ठोकरें खाते फिरते हैं, लेकिन उनको बिजली नहीं मिलती है विराम। बेचारे किसी तरह से कर्ज लेकर डीजल पंप खरीदते हैं और उससे वे काम चला रहे हैं विराम। लेकिन अब सरकार ने डीजल तेल पर भी कर बढ़ा दिया है विराम। इसका नतीजा यह होगा कि उनके पंप पड़े रह जाएंगे विराम। फिर आपको कहाँ से अन्न मिलेगा? आप किसान से यह आशा करते हैं कि वह अधिक अन्न पैदा करके आपको दे विराम। उपज बढ़ावें, लेकिन जो साधन है उन पर आप कर लगाते जा रहे हैं विराम। किसान पर आप इतना बोझ डालते जा रहे हैं कि उनके प्रयोग को ही वह भूल जाएगा विराम। खाद की भी बात की जाती है विराम। आप कारखाने भी खोलना चाहते हैं। दुनिया के जो बड़े बड़े देश हैं उनको आप निवेदन कर रहे हैं कि यहाँ आकर भी खाद के कारखाने खोलें और खाद पैदा करें विराम। क्या खाद आप इसलिए पैदा करना चाहते हैं कि किसान उसको ले जाए और उसकी फसल भस्म हो जाए? कारण यह है कि उसको समय पर पानी तो मिलेगा नहीं विराम। अगर पानी नहीं मिलेगा तो खाद किस काम आएगा? इसलिए आवश्यकता इस बात की है कि उसे पहले पानी दिया जाए। हमारे जो पुराने उद्योग धंधे जीवन से संबंधित सामग्री तैयार करते हैं उन पर पूरा प्रभाव पड़ेगा, लेकिन सरकार की ऐसी नीति नहीं रही है विराम।
दोस्तों, मुझे आशा है कि आप लोगों को हमारा ये वीडियो पसंद आया है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। और दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। थैंक यू दोस्तों।